आ रहा है। इस वक्त की बड़ी जानकारी, सात सीटों पर पहला रुझान इस वक्त की बड़ी जानकारी आपकी स्क्रीन पर है। तो मध्य प्रदेश से शुरुआत हुई और वहीं अगर छत्तीसगढ़ की बात करें तो देखिए कांग्रेस को लेकर ये पहला रुझान आया गया और पहली सीट जो है वो यहाँ पर लेते हुए नजर आ रही है। इस वक्त की बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं। राजस्थान की बात करें, सात सीटों पर पहला रुझान बीजेपी को लेकर यहाँ पर चार सीटें, कांग्रेस भी चार सीटें। राजस्थान में बहुत बड़ी कड़ी टक्कर होने वाली और उसका इंडिकेशन पहले ही रुझान से आना शुरू हो गया है। तेलंगाना की अगर बात करें तो बीआरएस ने इसकी शुरुआत की है। बीआरएस का खाता अब खुल चुका है, दो सीटों की बात यहाँ पर हो रही है। इस वक्त की बड़ी जानकारी एक बार फिर से अपडेट दे देते हैं आपको। मध्य प्रदेश से शुरुआत हुई, यहाँ पर सात सीटों पर जो रुझान है, पहला रुझान आप अपनी स्क्रीन पर देखिए। मध्य प्रदेश में बीजेपी को चार सीटें, कांग्रेस तीन सीटें और फिर से एक बार मध्य प्रदेश में कड़ी टक्कर देखने को मिल रही है। किसकी किस्मत आज चमकेगी, लगातार बड़ी खबर। और छत्तीसगढ़ की अगर बात करें तो कांग्रेस को लेकर पहले रुझान सामने आए हैं और आप ये देखिए कि यहाँ पर दो सीटें जो है वो हथियाते नजर आ रही है। और तेलंगाना की अगर बात करें तो बीआरएस का खाता खुला है। राजस्थान की बात करें तो यहाँ पर अब 11 सीटों को लेकर रुझान जो है वो खुल चुका है। बीजेपी अब सात हो गई है, कांग्रेस को चार सीटें। इस वक्त की बड़ी जानकारी सबसे पहले अपडेट हमने आपको दी है। इस वक्त की बड़ी जानकारी, अब jansatta के साथ बने रहिए। सबसे पहले result जो है वो आप इस पर देख पाएंगे और लगातार बड़ी खबर क्या कुछ चल रहा है इन काउंटिंग के पीछे भी वो भी लगातार आपको बताएंगे। तो फिलहाल तेलंगाना में दो सीटों पर रुझान खुल चुका है और अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो यहाँ पर लगातार जो है बीजेपी अब पांच है, कांग्रेस को लेकर अब चार सीटें जो है वो सामने नजर आने लगी है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो अभी तक बीजेपी को लेकर यहाँ पर अभी तक खाता नहीं खुला है। दिग्विजय सिंह का बयान आ रहा है, इसी बीच एक बार सुनवाते हैं, उसके बाद वापस result पर आएंगे।
Many are coming. So any B plan of BJP?
Probably, probably they are preparing for ED, IT, CBI.
Sir एक जरूरी सवाल, विधायकों की खरीद फरोख्त को लेकर कई आप लोगों ने भी सवाल उठाए हैं, हॉर्स ट्रेडिंग को लेकर किस तरह से देख रहे हैं सिचुएशन को, कैसे आप लोग नजर बनाए हुए हैं, क्या कुछ आप लोगों की तैयारियां कि इस बार जो है वो ना हो जो पिछली बार हुआ था सरकार बनने के बाद आप लोगों?
पूरा पूरा एहतियात बरत रहे हैं,
क्या कांग्रेस विधायकों को कहा गया है जीत के बाद सीधे सर भोपाल आने?
निश्चित सर्टिफिकेट के साथ।
सर, बिकने वालों पे नजर रखी है आपने? बिकने वालों पे नजर रखी है? जैसे पिछली।
तो तेलंगाना को लेकर बड़ी खबर इस वक्त आ रही है। आपको बता दें कि ना बीआरएस का खाता खुला ना कांग्रेस का खाता खुला, बीजेपी ने दो सीटों से खाता खोला है, जबकि एग्जिट पोल ये दिखा रहा था कि कांग्रेस की सरकार बनेगी और बीआरएस को भी सीटें मिलती नजर आएंगी, कड़ी मुकाबला देगा। लेकिन अब देखिए कि बीजेपी ने यहां पर पहली यहां पर शुरुआत कर दी दो सीटों से, क्योंकि जितने नेता है वो लगातार टस से मस अपने बयान से नहीं हो रहे थे। उनका साफ तौर पर कहना था कि बीजेपी तेलंगाना में भी सरकार बनाएगी और तभी ये चौंकने वाले बयान लगातार सामने आ रहे थे। आपको टी राजा का बयान याद होगा, उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि एग्जिट पोल कुछ भी कह रहे हो, बीजेपी तेलंगाना में सरकार जो है वो बनाएगी और पहले रुझान इस बात को दर्शाते हुए नजर आ रही है। और बाकी जगहों पर भी लगातार आप ये देखिए कि रुझान आ रही है और थोड़ी ही देर में जो ये पूरा किस्सा है, ये पूरा जो तस्वीर है वो साफ होती नजर आएगी। फिलहाल हमने तेलंगाना को लेकर बड़ी खबर आपको बताई, ना बीआरएस ना कांग्रेस, बीजेपी की तरफ से खाता खुला है, दो सीटें यहां पर बीजेपी को मिलती नजर आ रही है। बड़ी अपडेट आप तक पहुंचा रहे। छत्तीसगढ़ की बात करें तो कांग्रेस को लेकर यहां पर खाता जो है उन्होंने खोल लिया दो सीटों के साथ।
मध्य प्रदेश में नौ सीटों पर अब तक रुझान आ चुके हैं। बीजेपी आगे चल रही है, पाँच सीटें हैं उनके पास कांग्रेस। और अगर राजस्थान की बात करें तो यहाँ पर ग्यारह सीटों को लेकर पूरा जो तस्वीर है वो साफ़ होती नज़र आ रही है। बीजेपी को लेकर यहाँ पर सात सीटों की जो समीकरण है वो सामने आ रहा है। अगर कांग्रेस की बात करें तो यहाँ पर अब देखिए तस्वीर जो है पंद्रह को लेकर खुल चुकी है। बीजेपी यहाँ पर नौ दिखाई दे रही है, कांग्रेस को लेकर छह। इस वक्त की बड़ी अपडेट आपको बता दें, राजस्थान में पंद्रह सीटों को लेकर रुझान पहले आपको बता रहे हैं, बीजेपी को नौ और कांग्रेस को छह यहाँ पर, और अभी तक अन्य का खाता जो है वो खुलता नज़र नहीं आ रहा है। इस वक्त की बड़ी जानकारी तस्वीरें लगातार आपको दिखाएँगी क्या कुछ चल रहा है इन तमाम जगहों पर, उस पर भी बातचीत जो है वो लगातार चल। मध्य प्रदेश की बात करें तो एक और सीट का रुझान जो है वो यहाँ पर सामने आ चुका है। बीजेपी जो है इस वक्त छह सीटों के साथ आगे चल रही है, कांग्रेस की बात करें तो चार। मुकाबला मध्य प्रदेश और राजस्थान में बहुत कड़ा देखने को मिलने वाला है और जो यही रिज़ल्ट है वो सबसे लंबे चलने वाले हैं। तस्वीरें इनकी जल्द साफ़ नहीं होंगी क्योंकि यहाँ पर जो कड़ा मुकाबला है वो है। और साथ ही साथ अभी तक आप ये देखिए कि आधार का खाता खुला नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर लगातार जो है वो सामने है। तेलंगाना को लेकर अब बड़ी खबर आपको बता दी कि बीआरएस का खाता खुल चुका है, कांग्रेस को एक, बीआरएस को तीन और बीजेपी जो है वो तीन हो गई। आप ये देखिए बीआरएस और बीजेपी जो है वो बराबर पे चल रही है। ये बहुत बड़ी खबर है क्योंकि ये सरप्राइजिंग फैक्टर है। बीजेपी जो है वो एग्जिट पोल में कहीं ना कहीं आप ये देखिए कि चार या पाँच सीटों की लगातार बात हो रही थी, लेकिन अभी ही रुझान में आप देखिए कि तीन सीटों को लेकर बात होना शुरू हो चुकी है। बीआरएस जो है वो यहाँ पर तीन सीटों के साथ आगे बढ़ी हुई है। कांग्रेस अभी एक है जिसको लेकर ये बात हो रही थी कि कांग्रेस जो है वो तेलंगाना में सरकार बनाएगी, लेकिन अभी ये सिर्फ़ रुझान है, अभी तक किसी नतीजे पर हम नहीं उतरे हुए हैं। लेकिन साथ ही साथ बड़ी अपडेट जो है वो लगातार दिखा रहे हैं कि छत्तीसगढ़ को लेकर भी यहाँ पर जो रुझान है वो सामने आ गए हैं। नौ सीटों पर आप ये देखिए कि बीजेपी दो है, कांग्रेस साथ है, और कहीं ना कहीं राजस्थान और कांग्रेस को लेकर भी ये हो रहा है कि कांग्रेस जो है वो यहाँ सरकार बनाने के लिए उनको थोड़ा सा इजी पड़ेगा। लेकिन।